नमस्कार, मैं डॉक्टर Drshradhavasisht आपका sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। एमपी कोटा से संबंधित ढेरों सवाल रोज़ाना कमेंट के माध्यम से मुझसे पूछे जाते हैं, तो आपके एमपी कोटा से संबंधित कुछ सवालों का जवाब मैं आज की वीडियो के माध्यम से देने जा रही हूँ। जैसा कि हम सभी जानते हैं, एमपी कोटा एक प्रकार का आरक्षण है जिसका अधिकार दिया जाता है हमारे देश के माननीय सांसदों को कि वह अपने अपने निर्वाचन क्षेत्र में 10-10 बच्चों का केंद्रीय विद्यालय में दाखिला करवा सके। जी हाँ, वह अपने निर्वाचन क्षेत्र में 10 बच्चों का केंद्रीय विद्यालय में दाखिला करवा सकते हैं, उन केंद्रीय विद्यालयों में जो उनके निर्वाचन क्षेत्र में ही आते हैं। यदि कोई ऐसे सांसद हैं जिनके निर्वाचन क्षेत्र में कोई भी केंद्रीय विद्यालय नहीं आता है, ऐसी स्थिति में वह पड़ोसी जो निर्वाचन क्षेत्र है, साथ वाला जो निर्वाचन क्षेत्र है, तब उसके केंद्रीय विद्यालय में बच्चों को मनोनीत कर सकते हैं, रिकमेंड कर सकते हैं। इसके लिए केंद्रीय विद्यालय संगठन देश के सभी सांसदों को, चाहे वह लोकसभा के सांसद हैं या राज्यसभा के सांसद हैं, उन्हें कूपन देता है। कूपन अर्थात फॉर्म देता है जिसमें 10 बच्चों के नाम भरने की जगह होती है और वह फॉर्म माननीय सांसद भरने के बाद स्कूलों को भेज देते हैं। इसमें अभिभावकों को एमपीजी से फॉर्म लेकर स्कूल जाकर फॉर्म देने की ज़रूरत नहीं होती। पेरेंट्स का काम सिर्फ और सिर्फ यह होता है, अभिभावकों का काम सिर्फ और सिर्फ यह होता है कि वह सांसदों से मिलें, अपने निर्वाचन क्षेत्र के एमपीजी से मिलें और उन्हें इस बात के लिए कन्विंस करें, वह उन्हें इस बात के लिए तैयार करें, राज़ी करें कि वह उनके बच्चे का नाम, अभिभावकों के बच्चों का नाम एमपीजी अपने कूपन में लिख दें। 10 नामों में से एक नाम उनके बच्चे का भी लिख दें और फिर वह उसे स्कूल भेज दें। जब स्कूल को यानी केंद्रीय विद्यालयों को एमपीजी की तरफ से अलग अलग रिकमेंडेशंस मिलते हैं, देखिए देश के सभी सांसदों को इसका अधिकार है, तो स्कूल्स को ढेर सारे रिकमेंडेशंस के कूपन मिलते हैं जो केंद्रीय विद्यालय संगठन ने जारी करे होते हैं। तो जब स्कूल वालों को वह कूपन मिल जाते हैं, वह फॉर्म मिल जाते हैं जो सांसदों ने भेजे हैं, फिर उनकी एक लिस्ट बनाई जाती है। देखा जाता है कि जिन बच्चों का नाम सांसद ने अपने फॉर्म में, अपने कूपन में लिखकर भेजा है, क्या उम्र के हिसाब से या किसी और नियम के हिसाब से उनके दाखिला दिया जा सकता है कि नहीं, क्या किसी चीज़ में कमी तो नहीं है, क्योंकि यह नियम है कि एमपी कोटा के तहत जिन बच्चों का दाखिला होगा वे केंद्रीय विद्यालय संगठन के बाकी नियमों के अनुसार भी दाखिले के लायक हों। फिर इसे देखा जाता है, अगर बच्चों की उम्र के हिसाब में या किसी और कागजात में कोई कमी नहीं है तो स्कूल वाले एक लिस्ट निकालते हैं जिसे हम एमपी कोटा लिस्ट कहते हैं। वह लिस्ट स्कूल भी अपने निकालते हैं और केंद्रीय विद्यालय संगठन की वेबसाइट पर भी निकाली जाती है। उस लिस्ट में बच्चों का नाम पब्लिश किया जाता है, प्रकाशित किया जाता है।
तो यह प्रक्रिया होती है एमपी कोटा दाखिले की। अब एक सवाल जो बहुत ज़्यादा मुझसे पूछा जाता है कि एमपी कोटा एडमिशन की लास्ट डेट क्या है, तो मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ, केंद्रीय विद्यालय संगठन के दिशा निर्देशों के अनुसार जो साल के में दाखिले की आखिरी तारीख होती है वही एमपी कोटा दाखिले की भी आखिरी तारीख होती है। मतलब कि जब भी दाखिले शुरू होते हैं, केंद्रीय विद्यालय संगठन एक तारीख फाइनल कर देता है कि यह तारीख आखिरी दाखिले की तारीख है और इसके बाद आगे कोई भी दाखिला किसी भी क्लास में, चाहे वह क्लास 1 है, क्लास 2 है, क्लास 3 है या उससे ऊपर की कक्षाएं हैं या उससे ऊपर की क्लासेस हैं, उनमें दाखिला नहीं होगा। और जो तारीख केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा फाइनल की जाती है वही तारीख भी एमपी कोटा दाखिले की आखिरी तारीख होती है। इस साल के दिशा निर्देशों के अनुसार केंद्रीय विद्यालय संगठन ने 31 जुलाई आखिरी तारीख फाइनल करी है, लास्ट डेट फाइनल करी है एडमिशन्स के लिए। मतलब कि 31 जुलाई तक ही एडमिशन्स होंगे। इसका मतलब है कि अपने आप एमपी कोटा दाखिले की लास्ट डेट भी 31 जुलाई ही हो गई है। लेकिन हम सभी जानते हैं यह कोरोना काल है और क्लास 1 का जो ड्रॉ होना था वह पोस्टपोन हो गया और अब उस ड्रॉ का रिजल्ट केंद्रीय विद्यालय संगठन कब निकालेगा, इस पर केंद्रीय विद्यालय संगठन ने कोई भी औपचारिक घोषणा नहीं करी है। साथ ही बहुत से राज्यों में कक्षा दूसरी और उससे ऊपर की कक्षाओं का रिजल्ट भी पोस्टपोन हो गया है। तो ऐसी स्थिति में अपने आप दाखिले की आखिरी तारीख यानी कि 31 जुलाई अपने आप पोस्टपोन हो गई है या अपने आप बढ़ गई है। कम से कम 31 जुलाई से 31 अगस्त तो बन ही गई है और हो सकता है ये उससे आगे भी जाए। उसके लिए हमें केंद्रीय विद्यालय संगठन के दिशा निर्देशों यानी केंद्रीय विद्यालय संगठन के नए नोटिफिकेशन का इंतजार करना होगा। तो फिलहाल के लिए आप यह मान के चलिए कि एमपी कोटा के दाखिले की आखिरी तारीख फिलहाल के लिए 31 अगस्त है और जैसे ही केंद्रीय विद्यालय संगठन कोई भी संबंध में जानकारी जारी करेगा, कोई भी नोटिफिकेशन जारी करेगा जिसमें दाखिले के आखिरी तारीख के बारे में बात की गई होगी, मैं वह आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगी। क्यों कि जो भी दाखिले की आखिरी तारीख मानी जाती है, केंद्रीय विद्यालय संगठन जो भी दाखिले की उस साल के दाखिले की आखिरी तारीख फाइनल करता है, एमपी कोटा दाखिले की भी वह अपने आप आखिरी तारीख हो जाती है। इसीलिए मैं आपको कहना चाहूँगी कि अभी इस साल 31 जुलाई दाखिले की आखिरी तारीख थी, लेकिन रिजल्ट्स बहुत सारे पोस्टपोन हो गए, इसलिए अपने आप एमपी कोटा दाखिले की लास्ट डेट भी पोस्टपोन हो गई और कम से कम यह 31 जुलाई से यह 31 अगस्त तक तो पहुंच ही गई है। अब उससे आगे भी दाखिले का मौका मिलेगा, उसकी जानकारी मैं आपको लेकर आऊँगी। फिलहाल के लिए केंद्रीय विद्यालय संगठन ने जो रिजल्ट कब निकलेंगे क्लास 1 के और क्लास 2 ऑनवर्ड्स के, उसके बारे में कोई भी जानकारी नहीं दी है। यदि केंद्रीय विद्यालय संगठन इस संबंध में कोई नई जानकारी देता है या कोई नई नोटिफिकेशन निकालता है, उसकी जानकारी मैं तुरंत आपके लिए लेकर आऊँगी। अब मुझे डॉक्टर Drshradhavasisht को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।